आपको ध्यान होगा प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने हर अपने प्रोग्राम में टेक्नोलॉजी का बड़ा इस्तेमाल किया है। फूड सिक्योरिटी के लिए भी one nation one ration card की जो स्कीम माननीय प्रधानमंत्री जी लाए थे, उसके तहत हमने आधार के साथ हर व्यक्ति का लिंकेज कर दिया। टेक्नोलॉजी की बड़ी सहायता है कि जो व्यक्ति जाता है उसका बायोमेट्रिक चेकिंग होता है, आधार के साथ लिंकेज होने के कारण वो रिकॉर्ड सेंट्रली मॉनिटर होता है और इसके कारण पारदर्शिता, ईमानदारी इस पूरे वितरण के कार्य में हम ला पाए। इसका एक बहुत बड़ा लाभ ये भी हुआ कि हमारे प्रवासी मजदूर भाई बहन जो दूर जाके किधर काम करते हैं, वो भी कुछ अनाज जहां वो काम करते हैं ले पाए। तो यानी एक परिवार को अगर 25 किलो या 30 किलो अनाज मिलना है तो व्यक्ति जो प्रवासी मजदूर है वो जहां काम कर रहा है वहां 5-10 किलो ले सकता है, बाकी परिवार गांव में है तो गांव में बाकी अनाज ले सकता है। ये भी एक बहुत बड़ी सुविधा रही। प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत 80 करोड़ भारतवासियों को हर महीने 5 किलो अनाज मुफ्त में, और ये फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम के तहत जो अनाज देते हैं ये इसके ऊपर है। तो एक प्रकार से दो दो योजनाएं साथ में चला के पूरे कोविड महामारी में हर गरीब की, हर व्यक्ति की चिंता की और 80 करोड़ लोगों को 5 किलो अनाज हर महीने देना, 19 महीने 2,60,000 करोड़ रुपए का खर्चा करना केंद्रीय सरकार द्वारा, जिसके तहत 760 लाख, 760 लाख टन्स अनाज मुफ्त में बांटा गया। ये विश्व का सबसे बड़ा खाद्य सुरक्षा का प्रोग्राम है जिसका पूरे विश्व में सराहना हो रही है। मल्टीलैटरल फोरम में जैसे अभी जी ट्वेंटी का समिट हुआ, कॉप 26 में भी विश्व भर के नेता आए थे, कई देशों के वाणिज्य मंत्रियों से मेरी बातचीत होती रहती है, मेरी बैठकें होती रहती हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि विश्व में जो प्रधानमंत्री Narendra Modi जी की छवि बनी है, एक संवेदनशील नेता, एक ऐसा नेता जो हर व्यक्ति की चिंता करता है, जो हर गरीब के बारे में सोचता है, उनके उनको समय पे अनाज पहुंचे, उनको किसी को खाद्य की तकलीफ नहीं हो, ये एक अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि रही है। बड़ा संदेशा गया है विश्व में कि एक विकासशील देश भारत, जिसके पास इतने बड़े, इतने ज्यादा साधन नहीं है, वो भी 2.5 लाख करोड़ रुपए से अधिक खर्च के 80 करोड़ अपने देशवासियों की 19 महीने तक चिंता करें, ये पूरे विश्व में भारत की भी एक छवि बड़ी अच्छी हुई है और प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के बारे में आज पूरे विश्व के नेताओं में एक बहुत अच्छा संदेशा गया है। उनके मन में ये बात पहुंची है कि हाँ, ये एक ऐसा नेता है जो हर व्यक्ति के लिए अपना समझ के चिंता करता है। कल ही मेरी यूनाइटेड स्टेट्स के जो मेरे वाणिज्य विभाग के संबंधित मंत्री हैं वो आई थी। जब उनको पता चला, तब तक तो 15 महीने हो चुके थे नवंबर में, कि इतना बड़ा फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम भारत ने चलाया है, तो वास्तव में आश्चर्यचकित रह गई थी। आपको ध्यान होगा, प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने हर अपने प्रोग्राम में टेक्नोलॉजी का बड़ा इस्तेमाल किया है। फूड सिक्योरिटी के लिए भी one nation one ration card की जो स्कीम माननीय प्रधानमंत्री जी लाए थे, उसके तहत हमने आधार के साथ हर व्यक्ति का लिंकेज कर दिया, जो एनएफएसए फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम के अंतर्गत बेनिफिशियरी है, और बायोमेट्रिक कोऑर्डिनेट्स उसमें आ गए। तो आज लगभग पूरे देश में, कुछ राज्यों ने अभी तक उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं किया है, जैसे पश्चिम बंगाल बहुत देरी से किया, छत्तीसगढ़ ने अभी तक शुरू नहीं किया, दिल्ली ने कहा है अभी शुरू करेंगे। बाकी देश भर में one nation one ration card होने से टेक्नोलॉजी की बड़ी सहायता है कि जो व्यक्ति जाता है उसका बायोमेट्रिक चेकिंग होता है, आधार के साथ लिंकेज होने के कारण वो रिकॉर्ड सेंट्रली मॉनिटर होता है और इसके कारण पारदर्शिता, ईमानदारी इस पूरे वितरण के कार्य में हम ला पाए। इसका एक बहुत बड़ा लाभ ये भी हुआ कि हमारे प्रवासी मजदूर भाई बहन जो दूर जाके किधर काम करते हैं, वो भी कुछ अनाज जहां वो काम करते हैं ले पाए। तो यानी एक परिवार को अगर 25 किलो या 30 किलो अनाज मिलना है तो व्यक्ति जो प्रवासी मजदूर है वो जहां काम कर रहा है वहां 5-10 किलो ले सकता है, बाकी परिवार गांव में है तो गांव में बाकी अनाज ले सकता है। ये भी एक बहुत बड़ी सुविधा रही। और ये भी वास्तव में जब विश्व में हम समझाते हैं कैसे हमने प्रोग्राम चलाया, तो वो सुन के हैरान हो जाते हैं कि भारत इतना विशाल देश, इतने कोने-कोने में लोग बसते हैं, कोई पहाड़ों की चोटी पे, कोई घने जंगलों में, लेकिन पूरे देश में सभी को खाद्य उपलब्ध कराना पूरे कोविड महामारी के दौरान एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी।